हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो ये कल ना वहीं से का वीडियो है जहाँ से मैंने कल एंड किया था, मतलब किचन क्लीनिंग करी थी। तो ये उसी दिन का वीडियो है। मुझे ना बेडशीट वगैरह भी चेंज करनी थी। कहा ना मैंने सारा काम मैंने रोक दिया था कि डॉक्टर के पास जाना है, बट फिर मैंने कहा चलो डॉक्टर के पास नहीं जा रहे तो अपने घर की क्लीनिंग करी जाए, है ना। नहीं तो मैंने कल करना था संडे को। तो मैंने कहा चलो अभी बहुत सारा टाइम था, वो साढ़े नौ ही बज रहे थे, दस ही बज रहे होंगे, मतलब किचन क्लीन करके ज़्यादा से ज़्यादा। तो बस मैंने कहा यहाँ पे अपने ये वाले कवर भी मैं ले आई थी। मैंने कहा वहाँ क्या करना, वहाँ तो बाहर है नहीं बेड अब, तो मैंने कहा चलो इनको भी यहीं ले जाती हूँ। तो ये भी ले आई थी मैं इस बार, पिछली बार ले आई थी, जब मैं पिछली बार आई थी ना उस टाइम पे ले आई थी। तो मैंने कहा चलो सेट चेंज कर देती हूँ। बेडशीट तो धुल गई है, बट ये कवर जब से लगे थे तब से धुले नहीं थे। तो बस यहाँ पे सारे और बच्चों को आप देख ही रहे होंगे, ये देखो अन्नू ये पेटी काट के उसने ये अपने लिए बना दिया है। तो बस बच्चे तो डब्बों से ही खेल रहे हैं, और ठीक है वह डब्बों से खेल रहे हैं, मतलब फ़ोन वगैरह से तो दूर है तो सही है, है ना। और तो मैंने कहा, मैंने उन्हें चाकू दे रखा है, वैसा बिल्कुल बिल्कुल धार नहीं है उसमें, वैसा वाला चाकू दे रखा है, नहीं तो धार वाला तो बच्चे हाथ काट देंगे, तो उससे काट रहे हैं ये। तो बस यहाँ पे मैंने बेडशीट चेंज कर दी। फिर मैंने सोचा यार वो मतलब जब ये खुल ही गया है, खुल मतलब ये चेंज ही कर रहे हैं, तो अंदर ना वो थे रज़ाई वगैरह वैसे ही पड़ी हुई थी, तो मैंने कहा चलो रज़ाई रख देती हूँ। पहले गिफ्ट फैले हुए हैं अभी ये दोनों तरफ, तो मैंने कहा अब पता है गिफ्ट यूज़ भी कर लिया, मैं ना वीडियो ही नहीं बना पाई गिफ्ट का अनबॉक्सिंग का। अनबॉक्सिंग तो चलो नहीं तो बता तो देती क्या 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 गिफ्ट मिला था। तो देखती हूँ शाम को बनाती हूँ अगर टाइम मिला, जैसे भी हो, डॉक्टर के पास ना गए तो देखते हैं। तो ये ये बोल रहे थे सीनरी वगैरह लगा देते हैं, हमने ऊपर रखी थी ना तो सीलन से भी ख़राब हो रही है। और ये तो देखते हैं अब ये, और ये बोले किल से किल से कहीं कर, वो ड्रिल से ही सही रहती है ना, किल से कहीं ख़राब हो जाए। तो बस मैंने गिफ्ट सारे ना एक तरफ कर दिए हैं, और एक कप का सेट, वो ग्लास का सेट था, वो मैंने निकाल दिया है कि क्योंकि का पानी पीने के लिए बड़े गिलास है नहीं ना यहाँ। तो बस ये बेड भी ना इसकी किल उखड़ गई है, तो रज़ाइयों की ज़रूरत तो अब है नहीं, तो रज़ाइयों की ज़रूरत है नहीं। मैंने कहा चलो रज़ाइयाँ रख देते हैं बेड के अंदर, और तो बस तीन चार रज़ाइयाँ हैं, मैंने कहा वो रख देते हैं। पिछली बार भी सोचा था मैंने, बट मैं रख नहीं पाई थी, तो मैं ये ला रहे थे अंदर से, मैं ये फिर मैंने कहा जब ये खुल गया तो झाड़ू भी लगा देती हूँ। धूल पता नहीं यार कहाँ से आ जाती है। वैसे ये बेड बिल्कुल रास्ते में ही है ना, मतलब दरवाजे खिड़की यहीं पे है, तो आ ही जाती है। तो मैंने कहा ये वाली रजाई ऊपर रखनी, तो पहले होता है ना कोई मतलब हमारा सिस्टम ही अलग होता है कि ये वाली नीचे रखना है, ये सामान ऊपर रखना है, ये वो रखना है। तो बस अरे ये आरव कंबल भी ले आया था, तो मैंने कहा बेटा कंबल नहीं रखनी, क्योंकि कंबल ना अभी हम निकाल रहे हैं, मुझे ना फीवर भी हो गया है, फीवर भी आ रहा है, तो इसलिए कंबल मोटी कंबल ही निकाल रही हूँ मैं तो। और जैसे मच्छर लगते हैं तो हल्का सा फ़ैन खोल दो, कंबल निकाल लो, मतलब अच्छा लगता है। तो और हन्नू ये बस बार बार कैमरे के ही आगे आ रहा था। और तो बस यहाँ पे रजाई और ये एक छोटा सा ऐसी गद्दा है पुराना, वो भी रख दिया है हमने। गद्दे वगैरह हमने इसलिए रखे हुए हैं यहाँ ना, जैसे पुराने हम घर वहाँ से ले आए थे कि जैसे कभी बहुत ज़्यादा आ गए तो नीचे बिछा के अपना सो जाओ ना, जगह तो काफ़ी है। तो बस जो भी इसके अंदर रखना था, दरी वगैरह जो भी रखनी थी, मतलब ये सब ना, तो ये सब मैंने संभाल दिया है। और इसके बाद बेड वो बंद कर लूँगी। और दूसरा रूम भी खाली हो गया ना, नहीं, नहीं तो सारी रजाइयाँ ना बड़े बेडरूम में रखी हुई थी, हमारा जो मास्टर बेडरूम है, मास्टर बेडरूम, हाँ है तो मास्टर ही बेडरूम, भले कुछ है नहीं बट है तो मास्टर ही बेडरूम, मतलब है तो दो तख्त है वैसे। तो बस यहाँ पे बेडशीट वगैरह बिछा दूँगी और बहुत प्यारी लगती है ये वाली बेडशीट ना, ये मीशो से ही मैंने ली। और मेरा ना बहुत सारा सामान मीशो से ही है, जो मैंने किचन का वो भी किया है वो सब मीशो से ही है। तो एक दिन दिखाऊंगी मैं वहाँ भी यहाँ भी कि मैंने मीशो से क्या क्या लिया है। और ठीक है, रेट के हिसाब से दो सौ बीस या ढाई सौ ऐसी कुछ की ये बेडशीट है, तो काफ़ी है, मतलब है तो बहुत पतला है कपड़ा, बट ठीक है, काम चलाओ सरकार ठीक है। तो बस ये बेड मेरा सेट हो गया है। अब मैं चले जाऊँगी अंदर वाले बेड में। तो इसमें भी बच्चों ने पेटी, और ये बेडशीट मैं कब से चेंज करनी थी बट वही रहा, पहले दिन आए तो ऐसे ही सो गए, फिर दूसरे दिन डॉक्टर के पास चले गए, फिर फीवर ही मुझे आ गया और सो गए थे। फिर मैंने कहा चलो आज कर ही देते हैं। तो बस यहाँ पे बेडशीट चेंज कर दूँगी। और आरव को लगा दिया मैंने डस्टिंग पे, और वैसे डस्टिंग कर लेता है मेरा बेटा, बट अभी जैसे पाँव में मेरी दिक्कत हो रही ना, तो मैंने कहा चलो आप ही कर लो आरव डस्टिंग। अब तकिया के फिर मैंने डांटा उसे, तकिया के ऊपर पाँव रख रहा था क्योंकि ये सब हमने ही सिखाना है बच्चों को, तो डस्टिंग वगैरह कर दी है आरव ने। और ये ना बहुत धूल आती है क्योंकि जाली नहीं है ना, तो बहुत धूल आती है। तो बस यहाँ पे बेडशीट बिछा दी हूँ। और ये वैसे मेरे पे एक दूसरी बेडशीट है, बट मैंने कहा सारी क्या निकालनी, दो बेडशीट काफ़ी है। तो वो येलो वाली है और एक ये पिंक वाली, और अक्सर आप ये पिंक वाली देखते होंगे ना। तो बस हन्नू कहाँ जा रहे हो? वो हन्नू की मैंने दवाई डाली थी ना तो वो उठ गया था, इसलिए मैं उससे बोल रही थी। तो यहाँ पे ये बेडशीट मैंने बिछा दी है, तो ये बेड भी हो गया है मेरा रेडी। और तो यही बोल रही थी मैं कि है मेरे पे एक बेडशीट और है, बट वो मैंने निकाली नहीं है कि सारी बेडशीट क्या करनी है। और वो भी वो भी वो बहुत अच्छी है। इसका ये वैसे ये भी गिफ्ट मिली है मुझे, वो भी गिफ्ट मिली है इसमें ही, क्या बोलते हैं, गृह प्रवेश में। तो ये अलमारी की बारी आई है, तो इस अलमारी को भी सेट कर देती हूँ। कल कपड़े धुले थे ना तो ला के ऐसे, अब बच्चे कर देते हैं, पता है बच्चे ऐसे फैला देते हैं, कुछ सामान सेट भी करके रखा हो तो निकालेंगे यहाँ से वहाँ से। तो यहाँ पे दो बॉक्स रखे, एक बॉक्स में तो मेरा ये सिंदूर लिपस्टिक वगैरह है, और एक बॉक्स में ऐसे ही चुटर पुटर सामान जो मतलब प्लास वगैरह जो ऐसे सामान होते हैं ना वो है। तो ये सेट कर दूँगी मैं। और बच्चों के टॉयज़ भी छोटे छोटे, तो बच्चे इधर उधर करते रहते हैं, तो ये अलमारी सेट हो गई। इसके बाद इसमें है मेरा पर्स और ऐसे ही थैले थूले <laughs> जिसमें जैसे हम सामान लेके आते हैं ना वो, तो ये भी सेट करके रख दूँगी। बच्चों की कॉपी किताब भी लाई, लेकिन पढ़ा भी इधर एक बार भी नहीं इन्होंने। तो ऐसे ही होता है, हम सोचते हैं बच्चे पढ़ेंगे, पढ़ाएँगे, बट हम भी ऐसी हो जाते लापरवाह और बच्चे भी ऐसी हो जाते छुट्टियों में लापरवाह ना। और तो बस अब नीचे की बारी, तो नीचे सिर्फ मेरे ही कपड़े हैं और तो बैग के अंदर ही हैं। तो ये दो तीन सूट ना मैं यहीं के लिए ले आई हूँ कि मैंने कहा जब आओ तो यहीं पहन लूँगी, मतलब बार बार लाने ले जाने की झंझट नहीं रहेगी। तो तीन सूट लेके आई हूँ मैं अपने, तो जो यहीं रहेंगे। और अभी तो मैंने यहाँ रखे, लेकिन इस अलमारी में नहीं रखूँगी। जैसा आप देख रहे होंगे ना, इस अलमारी में बहुत सीलन आ रही है, क्योंकि जिस दिन हमने पहले दिन पानी टंकी फिट करवाई थी ना, तो उस दिन वो रात भर ना ये खुला रहा था। मतलब जो अभी हमने नल के नल तो लगाए हैं नहीं पूरे, तो जो वो थे ना वो ढीले थे, तो रात भर खुला रहा, जिससे सीलन आ रही है। और शायद अभी भी मतलब लीकेज हो ही रहा है वो कुछ ना। तो सोच रहे हैं इस बार की इस बाथरूम के तो लगवा ही ले हैं, क्योंकि नल भी बहुत महंगे आते हैं, मिक्सचर वगैरह जैसा आपको पता ही है। तो सोच रहे हैं कि इस टॉयलेट के तो लगा ही लेते हैं। तो जैसे भी होगा देखते हैं, बताऊंगी, शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। और ये अब आ गई थी ये हमारे डाइनिंग रूम है, तो डाइनिंग रूम बट डाइनिंग नहीं है। <laughs> अभी सामान हम इसलिए भी नहीं ले रहे क्योंकि अभी हमारा काम भी बहुत सारा बाकी है। और बच्चे देखो सीनरी घुमा रहे हैं, और सीनरी रखी, यही सीनरी थी उसके अंदर, और सीनरी हमने ऊपर रखी हुई है। तो हन्नू मेरे साथ लग गया था कि मम्मी मैं आपके साथ हेल्प करूँगा। तो इस ये क्या है, मैंने पी लिया था गर्म।
पानी।
तो इसके बाद ये क्या बोलते हैं, मैं ये बेड ये झाड़ दूँगी, मतलब बेडशीट वगैरह। यही होता है कि बच्चे ना, और ये जैसे अभी वो खिड़की खोलते हैं ना तो धूल बहुत ज़्यादा आ जाती है, तो दिन में दो तीन बार झाड़ू लगानी पड़ती है क्योंकि फैल जाती है ना वो धूल। तो बस ये बेड भी सेट हो गया है मेरा। और इसके बाद मैं झाड़ू लगा लूँगी, एक झाड़ू पोछा वैसे हो गया था, बट फिर यही है कि बिस्तर वगैरह झाड़ू तो झाड़ू लगा लेती हूँ एक, तो झाड़ू झूड़ू लगा दूँगी। और इसके बाद दिखाती हूँ मैं अपने घर का लुक आपको, फाइनल लुक। तो किचन से स्टार्ट करती हूँ। जैसे किचन क्लीनिंग तो आपने देख ही ली होगी पहले वीडियो में। तो ये किचन है और ये हमारे बाहर का एंट्री है और ये हमारा डाइनिंग रूम है जिसमें अभी हमने एक खटिया बिछा रखी है। और ये हमारा गेस्ट वो है, ड्राइंग रूम है जिसमें हमारी चार चेयर है और एक बेड है, बेड मतलब ये। और ये हमारा मास्टर बेडरूम है। तो ये तकत जो है ना ये हमारे बगल में चाची जी लोगों के है और एक एंट्री हमारी यहाँ से भी है। तो यहाँ से चलते हैं तो ये आग सामने जहाँ पर्दा लगा मंदिर है, टॉयलेट वॉशरूम है और एक बेडरूम ये है हमारा। तो इतना हमारा यूज़ का है। जो हमारे दो रूम है उधर उधर भी मैं सफाई करती हूँ। पोछा तो मैंने लगाया नहीं आज, वहाँ झाड़ू झाड़ू लगाए, बट वही है कि करेंगे फिर उसके बाद। चलो इसी के साथ वीडियो का भी एंड करते हैं। Bye bye.